सर्दियों के मौसम में हल्दी का उप्योग सबसे अधिक लापदयक है हल्दी में एंटिसेप्टिक और एंटिबायोटिक गुन होते हैं हम आपको बताएंगे कच्छी हल्दी का सेवन करने से क्या फायदे होते हैं यह अद्रक की तरह दिखाई देती है इसमें कई तरह के उप्योग लिया जा सकता है जैसे अचार, सूप, चट्निया, चावल के विंजन लिकर जूस या दूद में उबाल कर उप्योग किया जा सकता है आईए जानते हैं हल्दी के गुन कच्ची हल्दी मदुमेक रोग्यों के लिए बहुत लाब धायक होती है इसमें इंसुलिन के स्त्रोत को संतुलन करने तथा लुकोस को नियंतृत करने का गुन है जिसमें मदुमेक के दोरान दी जाने वाली उप्चार का अशर बढ़ जाता है हल्दी गठिया रोग्यों को अत्यधिक लाब पहुचाता है यह शरीर के प्रत्यक्तिक सेल्स को खतम करने वाले फ्री रेडिकल्स को खतम करती है और गठिया रोग्यों में होने वाले जोडों में दर्थ में लाब पहुचाती है हलदी में सुजन को रोकने का खास गुंढ होता है हलदी cancer stroke को बढ़ाने से रोकने के साथ साथ उन्हें खतम भी कर देती है कची हलदी में cancer से लड़ने के गुंढ होते है यह हानीकारक radiation के संपर्क में आने से होने वाले tumor से भी बचाव करती है हल्दी में वजन कम करने का गुण पाया जाता है इसका नियमित उप्योक से वजन कम होने की गतिविती बढ़ जाती है कच्ची हल्दी से बनी चाय अत्यदी कलाब कारी होती है इसमें इम्यून सिस्टम मजबूत होता है इसमें एंटिवेक्टोरियल गुण होते हैं जिसमें सोराइसिस जैसे तवचा संबंधी द्रोग से बचा सकते हैं